किसका सपना होगा साकार, किसकी बनेगी सरकार, नतीजा अभी बाकी, रुझान जारी। रुझानों में साफ तौर पे एनडीए बढ़त बनाई हुई है महागठबंधन के मुकाबले। क्या है रुझानों का पूरा रहस्यमय, बताएंगे परमवीर जी, क्या चल रहा है रहस्य?
देखिए, न्यूज़ चैनल वाले तो अभी बहुमत दे रहे हैं एनडीए को, लेकिन Web Samachar नहीं देगा, क्योंकि जो मेरे पास डाटा है, इलेक्शन कमीशन का डायरेक्ट जो डाटा हमारे पास पहुंचा है, उसके अनुसार NDA 118 सीटों पर आगे चल रही है, उनको अभी बहुमत से चार सीट पीछे हैं। वहीं महागठबंधन की बात करें तो महागठबंधन 102 सीटों पर आगे चल रहा है। और अगर हम पार्टी वाइज बात करते हैं तो भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। भाजपा 70 सीटों पर लीड बनाई हुई है, जबकि जदयू 48 सीट पर आगे चल रही है। वहीं विकासशील इंसान पार्टी, मुकेश सहनी की जो पार्टी है वीआईपी, वो छः सीटों पर आगे चल रहा है। और जीतन राम मांझी पार्टी, जीतन राम मांझी की पार्टी हम को मात्र एक सीट पर लीड मिला हुआ है। और टोटल की बात करें तो NDA 118 सीटों पर आगे चल रही है। वहीं महागठबंधन की बात करें तो राजद को बासठ सीट मिलते हुए दिख रहे हैं, बासठ सीटों पर राजद आगे चल रहा है, जबकि कांग्रेस मात्र 21 सीटों पर आगे चल रही है। वहीं कम्युनिस्ट पार्टियों की बात करें तो कम्युनिस्ट पार्टी 19 सीटों पर आगे चल रहा है। टोटल की बात करते हैं तो महागठबंधन 102 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है।
तो इससे साफ तौर पे कहा जा सकता है कि बाकी न्यूज़ चैनल को छोड़ दीजिए, Web Samachar एनडीए को बहुमत नहीं दे रहा है। जब बात करते हैं राजस्थान, जब बात करते हैं राजद की, तो कहीं ना कहीं मुकाबला अभी भी कड़ा नजर आ रहा है। जब बात करते हैं 102 की, 118 की, तो ये साफ तौर पे नजर आ रहा है कि अभी भी रुझान में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, ये कभी भी बदल सकता है।
अब देखिए अब देखिए अब सब पार्टी की बात कर लेते हैं, M A I M I M की भी बात कर लेते हैं।
हाँ, वो काफ़ी रुतबाधारी थी, मुस्लिम का समर्थक उससे खींचा करता था।
वो वो दो, हाँ, वो कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी की बी टीम में लोग उस पर आरोप लगाते हैं, लेकिन वो इस बार सीमांचल क्षेत्र में लगभग 22 सीटों पर चुनाव लड़ रही है, जिसमें से दो सीटों पर A I M I M lead कर रही है।
जी जी बिल्कुल।
वहीं अगर बात करें बहुजन समाज पार्टी बी एस पी की, जो मायावती की पार्टी है, वो एक सीट पर लीड कर रही है।
और लोजपा, लोजपा कितने सीटों पर लीड, लीड कर रही है, क्योंकि लोजपा बहुत चर्चित चेहरे हैं।
लोजपा Chirag पासवान, Chirag Paswan को फायदा होता दिख रहा है, वो चार सीटों पर आगे चल रहे हैं, क्योंकि बता दें कि 2015 में लोक जनशक्ति पार्टी मात्र दो सीटों पर चुनाव जीत पाई थी, लेकिन इस बार चार सीटों पर बढ़त बनाए हुए हैं। वहीं वहीं अगर हम बात करते हैं आपको बहु भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी अब की बार बिहार की सबसे बड़ी पार्टी बनती हुई दिख रही है। इकहत्तर सीटों पर भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है।
तो ख़ास तौर पर ये बात कहना मतलब मुश्किल है कि नतीजा सामने आ रहा है, ये है रुझान, और रुझान में फ़िलहाल अभी एनडीए सामने नजर आ रही है, बहुमत लेके आगे जा रही है, लेकिन महागठबंधन बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है। ये रुझान है, नतीजे नहीं हैं। हम लोग बार बार साफ तौर पे कर रहे हैं, कह रहे हैं, देखना ना भूलिए Web Samachar पे हर विधानसभा की अपडेट।